ओके, अब मैं आपको ये बताऊंगी कि Flask की एक बेसिक से एप्लीकेशन आप कैसे रन कर सकते हो अपने लैपटॉप पे, और installation से लेके हम फर्स्ट एप्लीकेशन रनिंग तक uh, सारा प्रोसेस करेंगे। Okay, so first of all pre request क्या है इसके, एनाकोंडा और पाइथन आप इंस्टॉल रखें अपने लैपटॉप में। एनाकोंडा आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं 64 बिट के लिए, और पाइथन 3.8 वर्जन है, और पाइथन 3.8 वर्जन पे रन होगा। तो आप पाइथन का कोई भी अच्छा सा वर्जन 3.10 आ चुका है, अदरवाइज़ आप कोई और भी रन कर सकते हैं आराम से। ओके, then आपकी ये सारी प्री रिक्वेस्ट आप पूरी करने के बाद में एनाकोंडा प्रॉम्प्ट को एक्टिवेट कर देंगे। एनाकोंडा प्रॉम्प्ट है। First of all we will write our program, ठीक है। तो हम सबसे पहले अपना प्रोग्राम लिखेंगे। तो प्रोग्राम कहाँ से लिखेंगे, Flask की मैंने डॉक्यूमेंटेशन खोली है, ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है Flask की। उसमें हमने ये थोड़ा इसके बेसिक्स के बारे में है कि इसको माइक्रो फ्रेमवर्क क्यों कहते हैं। वैसे इंटरव्यू क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि माइक्रो फ्रेमवर्क क्यों कहते हैं और कौन से पाइथन की वर्जन चाहिए हमें, डिपेंडेंसीज क्या हैं, तो ये सब है, ठीक है। अब हम मिनिमल एप्लीकेशन लिखेंगे। हमारी सबसे जो पहली एप्लीकेशन होगी हेलो वर्ल्ड की, तो आप डायरेक्टली कॉपी कर लो उसको। ये हमने लिखा, ये हमने एक फोल्डर बनाते हैं हम। ओके, मैं डेस्कटॉप पे बना रही हूँ। यहाँ पे मैं एक फोल्डर बनाती हूँ। नहीं नो, मेरा थोड़ा गंदा हो रखा है अभी। Flask installation नाम का मैंने एक फोल्डर बनाया। ओके, ये मेरे Flask है। अब मैं इसको ओपन विद कोड करूँगी, या फिर आप विजुअल स्टूडियो में सीधा भी खोल सकते हैं। मैं विजुअल स्टूडियो प्रेफर करती हूँ कोड लिखने के लिए। ओके, सो ये मेरा हो गया। ओके, फर्स्ट जो मैं एप्लीकेशन लिखूँगी वो होगा ऐप डॉट पी वाई, ये मेरे एप्लीकेशन का नाम है। तो मैंने ऐप डॉट और जो वहाँ से मैंने कॉपी किया था वो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब इसको मैं सेव कर लूँगी। ओके, नेक्स्ट स्टेप हमारा देखेंगे, हमने क्या बोला था कि पहले हम एक बेसिक से एप्लीकेशन लिखेंगे, प्रोग्राम कोड लिखा हमने। अब हम क्या करेंगे, अपनी डायरेक्टरी को चेंज करेंगे वर्किंग डायरेक्टरी में एनाकोंडा में जाके। ओके, तो एनाकोंडा में गई, अभी मैं कुछ और रन हो रहा है, इसको मैं क्लोज करती हूँ।
ठीक है, अब मुझे आ, कौन सी वर्किंग डायरेक्टरी में जाना है, ठीक है। तो वर्किंग डायरेक्टरी मेरी फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो सी है वर्किंग डायरेक्टरी सी में। अब पाथ मेरा इस फोल्डर का पाथ कॉपी कर लूँगी मैं, जहाँ पे मैंने ये किया है, ठीक है। तो यहाँ पे गई मैं, यहाँ पे कॉपी किया मैंने इसके पाथ को और यहाँ पे मैंने चेंज कर दिया सी डी यानी कि चेंज डायरेक्टरी और ये पाथ को मैंने कॉपी कर दिया। एंटर किया, ये मेरा इसमें रन हो रहा है, ठीक है। अब इसमें मैंने एक्चुअली ऑलरेडी एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर रखा था और उसी को एक्टिवेट कर रखा था, बट अब हम इसमें क्या करेंगे, एक नया एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे। या हम नेक्स्ट स्टेप देखेंगे, हम क्या करेंगे, वर्किंग डायरेक्टरी को क्या, फिर हम नया एक एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे कॉन्डा प्रॉम्प्ट में। तो नए एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए आप डायरेक्टली क्या करो, उसके कमांड को वो कर लो, सर्च कर लो कि कॉन्डा में नया एनवायरनमेंट कैसे क्रिएट करते हैं। तो कॉन्डा क्रिएट न्यू एनवायरनमेंट, कभी भी पूरे कोड्स को और सबको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, और हम हमेशा नए सर्च करने से हमें आ जाएँगे चीज़ें। मतलब आप कोड को क्यों ही याद करोगे, हमें आपके पास जब गूगल है तो आप ऑब्वियसली कमांड्स को क्यों याद करोगे। तो कमांड्स को समझने की ज़रूरत है, याद रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। कॉन्डा कॉन्डा क्रिएट एनवायरनमेंट, तो ये हमारा, हमने मैनेजिंग एनवायरनमेंट्स में गए, तो हमने क्या किया है कि हम देखते हैं कि नया एनवायरनमेंट कैसे क्रिएट करते हैं। इसमें conda create dash dash name और माई इन माई ई एन वी की जगह आप नेम करोगे, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्रिएट क्या कर रखा है, आ, मैंने जे प्रोजेक्ट टेन क्रिएट कर रखा है यहाँ पे, तो आप ऐसे करोगे, इसको कॉपी करोगे यहाँ से, कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल we, और माई ई एन वी की जगह करोगे जो भी आपका इन्वायरमेंट का नाम है, तो मैं जो भी प्रोजेक्ट होता है उसके नाम दे देती हूँ, जैसे जे प्रोजेक्ट जे प्रोजेक्ट इलेवन मैंने इसको नाम दिया। तो ये मेरा अभी इन्वायरमेंट क्रिएट होने में टाइम लगेगा।
तो ऐसे इसकी प्रोसेसिंग होगी। आप येस और नो पूछ रहे हैं तो यहाँ पे येस कर देंगे, यहाँ पे येस कर देंगे तो ये हो गया, ठीक है। ये मेरा एनवायरनमेंट क्रिएट हो गया। अब मैंने नेक्स्ट स्टेप क्या बताया आपको कि अब नया एनवायरनमेंट हो गया तो क्रिएटेड अ न्यू एनवायरनमेंट। अब क्या करेंगे हम इस एनवायरनमेंट को एक्टिवेट करेंगे, ठीक है। तो उसकी कमांड होती है कॉन्डा एक्टिवेट, जो भी आपके एनवायरनमेंट का नेम होता है। जैसे कि मेरा यहाँ पे है कॉन्डा एक्टिवेट जे प्रोजेक्ट 11 में एक्टिवेट करना चाहती हूँ, तो मैंने एक्टिवेट कर दिया। तो जैसे मैंने एक्टिवेट किया तो देखो यहाँ पे जे प्रोजेक्ट 10 पे मैं वर्क कर रही थी, अब मैं जे प्रोजेक्ट 11 पे वर्क कर रही हूँ, ठीक है। तो ये आपका एनवायरनमेंट आपने चेंज कर दिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम जो भी हमारे नेसेसरी मॉड्यूल्स हैं उनको हम इंस्टॉल कर लेंगे। वैसे प्रेफर करो कि सारे के सारे, आप अगर आप कॉन्डा में वर्क कर रहे हो तो कॉन्डा से इंस्टॉल करो, पर Flask पिप से इंस्टॉल होता है। तो Flask के लिए मैं कमांड लगाऊंगी पिप इंस्टॉल Flask, ठीक है। ये installation हो जाएगी इसकी। ओके, ऑलरेडी शायद इसलिए आ रहा है क्योंकि मेरा बाय डिफ़ॉल्ट है या फिर मैंने जे प्रोजेक्ट 11 पहले क्रिएट कर रखा होगा, ठीक है। तो ये ऑलरेडी सेटिस्फाइड आ रहा है, अदरवाइज आपकी installation हो जाएगी पिप से, पिप इंस्टॉल Flask के, ठीक है। अब मेरी installation भी हो गई। अब मेरे को क्या करना है कि मेरा जो भी एप्लीकेशन थी, मेरे एप्लीकेशन का नाम क्या है यहाँ पे, ऐप डॉट पी वाई मेरी एप्लीकेशन के नाम है, ठीक है। तो इसको मैं फिर से सेव करके अब रन करेंगे हम इस एप्लीकेशन को। तो रन करने के लिए क्या कमांड होती है, पाइथन ऐप डॉट पी वाई, ठीक है। ओके, तो हमने किया था Python app dot P Y किया था तो वो रन नहीं हुआ था because हमारी एप्लीकेशन में एक गड़बड़ थी कि हमने ये नहीं किया if main name equals to main, यानी कि हमने इसको कॉल नहीं किया कि ऐप डॉट रन होना चाहिए। वो जो बेसिक एप्लीकेशन लिखाई थी वो कंसोल में आप लिख सकते हो, बट अभी हम एनाकोंडा इसमें प्रॉम्प्ट में कर रहे हैं, ठीक है। मतलब command prompt use, kind of command prompt है ये, ठीक है, जो कमांड्स को रन करते हैं। तो हम ऐप डॉट रन करेंगे, उससे हमारी एप्लीकेशन रन हो जाएगी। तो जैसे मैंने इस कोड में चेंज किया तो ये आपका यहाँ पे Python app dot P Y किया तो ये रन हो गया। अब ये किस पे रन हो रहा है? Running on H T T P इस पे रन हो रहा है हमारे इस पे, ठीक है? तो मैंने इसको कॉपी किया, इस यूआरएल को कॉपी किया। ये कंट्रोल सी हम इस यूआरएल को कॉपी करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल we करेंगे। तो हम देख पा रहे हैं कि हमारा ये हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। तो ये हमारी बहुत ही बेसिक सी एप्लीकेशन थी जिस पे हमने एक प्रोग्राम को रन किया, ठीक है, Flask में। तो उसके प्री रिक्वेस्ट हमने देखे एनाकोंडा और पाइथन था और हमने पहले क्या क्या प्रोग्राम का कोड लिखा, फिर हमने अपनी डायरेक्टरी को चेंज किया, फिर नया इन्वायरमेंट क्रिएट किया और उस इन्वायरमेंट को एक्टिवेट किया। और आप ये ध्यान रखना कि जब आप इन्वायरमेंट को एक्टिवेट करो ना, तभी उसमें Flask इंस्टॉल करना, वरना आपका Flask कोई और इन्वायरमेंट में इंस्टॉल हो जाएगा। और फिर आप रन को कॉल करना, रन फ़ंक्शन को कॉल करना और फिर Python app dot P Y आप करोगे तो वो रन हो जाएगा आपका एक पर्टिकुलर यूआरएल पे, ठीक है। और आपको ये लिखना कंपलसरी है ऐप डॉट रन, क्योंकि आप इससे कॉल कर रहे हो कि ये रन होना चाहिए। ओके, सो ये हमारी बेसिक installation और फ़र्स्ट प्रोग्राम की रनिंग थी।